क्या आप अपने laptop ki screen को रिकॉर्ड करना चाहते हैं? तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप कंप्यूटर की स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके लिए मैं आपको फ्री में एक best screen recorder बताऊंगा Windows 10 के लिए। जो लोग Windows 10 का यूज करते हैं उनके लिए, जिनके पास Windows 7 है वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ट्राई करके देख सकते हैं। और इसके साथ मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप स्टेप बाय स्टेप इंस्टॉल कर सकते हैं, उसके बाद यूज करके एक डेमो भी बताऊंगा जिससे आप अपने जो है laptop ki screen को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राम के प्रजापति और आपका Ramji Technical चैनल में स्वागत है।
तो दोस्तों, अपने लैपटॉप में कंप्यूटर की स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए सबसे पहले ये जो सॉफ्टवेयर है free screen recorder for window 10, इसको जो है इंस्टॉल करना पड़ेगा। पहले इसको एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं क्योंकि ये एक जो है रेयर फाइल है। रेयर फाइल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए आपके सिस्टम में सॉफ्टवेयर होना चाहिए। तो मैं इसे जो है यहाँ पर डेस्कटॉप पर ही इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। तो चलिए देखते हैं कहाँ पर गया ये एक्सट्रैक्ट किया हुआ। तो ये हमने एक्सट्रैक्ट किया, इसको ओपन करता हूँ डबल क्लिक करके, इसको बड़ा कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए free screen recorder यहाँ पर है आपके Windows 10 के लिए। तो अब चलिए हम जानते हैं कि इसको अपने आ, कैसे इंस्टॉल करना है अपने लैपटॉप में, उसके बाद जो है स्क्रीन रिकॉर्ड करेंगे। तो सबसे पहले इसको अपने लैपटॉप में इंस्टॉल करने के लिए इस पर जो है राइट क्लिक करके ओपन कर सकते हैं या फिर इसको डबल क्लिक करके भी ओपन कर सकते हैं। मैं इसको जो है डबल क्लिक करता हूँ, परमिशन दे दिया। अब यहाँ पर हम हमें जो है आ, किस भाषा में इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है उसको करना है, तो इंग्लिश में मुझे करना है तो ओके कर दिया मैंने। उसके बाद से ये कुछ सेटअप का इंस्ट्रक्शन होता है, तो आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है और कुछ नहीं करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते जाइए, ऑटोमेटिक जो है ये free screen recorder आपके लैपटॉप पर इंस्टॉल हो जाएगा। तो ये बस आपको कुछ सेकंड लगेंगे और आपके लैपटॉप पर ये screen recorder जो है इंस्टॉल हो जाएगा। और इसको आप फिनिश कर दीजिए। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर ये सेटअप आ चुका है और ये screen recorder जो है आपके लैपटॉप पर इंस्टॉल हो चुका है। तो अब कुछ चीज़ें हैं यहाँ पर बोल रहा है कि टारगेट आप क्या स्क्रीन रिकॉर्ड करना चाहते हैं, तो यहाँ पर फुल स्क्रीन रिकॉर्ड करना चाहते हैं या फिर यूजर डिफाइन। तो हमें फुल स्क्रीन ही रिकॉर्ड करना होता है तो हम फुल स्क्रीन पर रखते हैं। उसके बाद ऑडियो बोल रहा है तो कंप्यूटर साउंड एंड माइक्रोफोन पे मैंने सेलेक्ट किया हुआ है। यदि आपके पास लैपटॉप है तो आप सिर्फ माइक्रोफोन पर सेलेक्ट करें। और यहाँ पर जो है ये जो फाइल है आउटपुट फाइल वो यहाँ पर सेव होगी वीडियोज में। अब हमें इसको टेस्ट करना है तो इस पर क्लिक करेंगे या फिर टेस्ट क्या करना, हम सीधे रिकॉर्ड ही कर लेते हैं। तो देखते हैं, देख रहे हैं कि यहाँ पर माइक्रोफोन काम कर रहा है और रिकॉर्ड कंप्यूटर साउंड, अगर कंप्यूटर की साउंड रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो भी काम करेगा। तो अब चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन को रिकॉर्ड करते हैं, यानी how to record your computer screen, record पर क्लिक करेंगे और उसके बाद से हम जो है अपने जो है कंप्यूटर की स्क्रीन है उसको रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो जैसे हमने क्लिक किया तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर साइड में जाकर देख सकते हैं तो देखेंगे two apps are using your microphone. इसका मतलब ये है कि मैं एक तो मैं आपको समझा रहा हूँ, ये जो मैंने वीडियो बनाया है best screen recorder for window 10 के लिए, और एक से जो है मैं आपको जो है डेमो दे रहा हूँ, ठीक है। तो डेमो वाला जो सॉफ्टवेयर, डेमो वाला जो चीज़ है उसके लिए मैं कुछ यहाँ पर चीज़ें एक्टिविटी करता हूँ ताकि आपको पता चले। तो देखिए मैंने यहाँ पर विंडो का ऑप्शन उस पर क्लिक किया, तो अब जो है हम इसको स्टॉप करेंगे, लेकिन हमें पता नहीं है कि कैसे स्टॉप करना है, तो हमें जो है इस पर क्लिक करना होगा। दोस्तों अब देखेंगे कि यहाँ पर क्लिक करके कि हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो रिकॉर्ड हो रहा है यहाँ पे। अब हमें इसको रोकना है, यानी कि कंप्यूटर की स्क्रीन जो है या laptop ki screen जो रिकॉर्ड हो रही है उसको रोकना है, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। ये हमने इस पर क्लिक कर दिया तो ये इस तरह से रिकॉर्डिंग दिखा रहा है। तो हम इसको स्टॉप कर देंगे, पुश नहीं करना है। पुश कर दिया तो अब हमारी फ़ाइल जो है यहाँ पर आएगी, तो हमें जाकर देखना होगा कि हमारी फ़ाइल कहाँ पर है। तो हम चलते हैं और वीडियोज़ पर क्लिक करते हैं। इसके लिए हमें जो माई कंप्यूटर होता है, this PC होता है, उस पर जाएंगे और वीडियोज़ पर क्लिक करते हैं तो देखते हैं ये हमारी जो फाइल है वो अभी रिकॉर्ड हुई है। देख सकते हैं दोस्तों, इस तरह से आप जो है अपने लैपटॉप में screen recorder को इंस्टॉल कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा तरीका है। और इसके बाद दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और आगे जानेंगे कुछ और सॉफ्टवेयर के बारे में। तब तक के लिए thank you so much for watching, और सब्सक्राइब कीजिए Ramji Technical चैनल को लेटेस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले अपने फ़ोन में पाने के लिए।